समलैंगिक विवाह या सेम सेक्स मैरिज को कानूनी मान्यता देने की मांग करने वालों को आज बड़ा झटका लगा है। सुप्रीम कोर्ट ने आज समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता देने की मांग करने वाली याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए इसे कानूनी मान्यता देने से इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के पाँच जजों की संविधान पीठ ने तीन दो से फैसला सुनाते हुए समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता देने के मामले को विधायिका का अधिकार क्षेत्र बताते हुए इसमें दखल देने से साफ़ इनकार कर दिया। हालाँकि दुनिया के लगभग 34 देशों में समलैंगिक विवाह को कानूनी जामा पहनाया जा चुका है, लेकिन भारत में समलैंगिक संबंधों को पाँच साल पहले तक अपराध के दायरे में रखा गया था।
ये नहीं है, ये मैं नहीं मानता हूँ कि रिजेक्ट किया है, बट जो कानून के दायरे हैं, कानून के दायरों में वो इसके बारे में वो लोग डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं। बट उन्होंने बहुत अच्छे तर्क भी दिए वहां पे। उन्होंने ये कहा कि ट्रांसजेंडर्स जो हैं वो जो पहले भी कर सकते थे, ट्रांसजेंडर्स अगर आप खुद को आदमी मानते हो तो आप एक औरत के साथ heterosexual relationships between where one of them is transgenders, वो उसकी uh, उसको असर्टन किया है। उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि राइट टू एडॉप्शन एक्सटेंड होना चाहिए। uh, तो मुझे ये नहीं लगता है कि हमने दो कदम पीछे लिए हैं, मुझे ये लगता है कि हमें हमने एक कदम जरूर आगे लिया है।
कोर्ट के जजेस, हाँ, कोर्ट के जजेस जो हैं वो घुमा फिरा के बात कर रहे हैं, अभी भी घुमा फिरा, अभी फाइनल रिजल्ट नहीं आया है। वो कहते कि पार्लियामेंट डिसाइड करेगी, रिफ्यूज कर दिया, बट मुझे लगता है कि रिफ्यूज कर दिया तो हम लोग फिर भी इसके लिए लड़ेंगे आगे, और भी हम लड़ते भी आए, हम लड़ेंगे, क्योंकि देखो मैं ओरिजिनली नेपाल से हूँ, नेपाल में marriage legal, marriage equality legal हो चुका है और ऐसे और भी बाहर की कंट्रीज है, तो भारत एक विभिन्न देश है जहाँ पे डाइवर्सिटी है, तो वो क्यों नहीं? तो फिर I think मुझे लगता है कि जजेस को और सलाह मशवरा करना चाहिए, क्योंकि आज एक फाइनल डे है, वो बहुत सारे होप्स है, तो हम लोग को लगता है कि ये हमको राइट्स मिलना चाहिए और I hope मिलेगा, बहुत जल्द मिलेगा, नहीं मिलेगा हम छीन के रहेंगे।
नमस्कार, मैं Vikram Dev, the fourth one India में आपका स्वागत करता हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले पर अपने फैसले में क्या कहा, यह बताने से पहले आपको बताते हैं कि आखिर समलैंगिक विवाह है क्या और क्यों यह मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुँचा। हेट्रोसेक्सुअल या फिर अपोजिट सेक्स मैरिज यानी पुरुष और महिला शादी की तर्ज पर समलैंगिक यानी दो पुरुषों या दो महिलाओं के बीच शादी को कानूनी मान्यता देने की मांग को लेकर सुप्रीम कोर्ट में कुल 21 याचिकाएँ दायर की गई थी, जिन पर 10 दिनों की सुनवाई के बाद सुप्रीम कोर्ट ने 11 मई को अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ ने अपना फैसला सुनाते हुए समलैंगिकों के अधिकारों को लेकर उनके पक्ष में अहम टिप्पणी करते हुए कहा कि जीवन और स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत LGBTQ प्लस समुदाय समेत सभी व्यक्तियों को अपना जीवन साथी चुनने का अधिकार है।
कोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकारों को समलैंगिकों के अधिकारों की सुरक्षा करने के लिए उचित कदम उठाने का भी आदेश दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सरकार समलैंगिक जोड़ों के विवाह को मान्यता दिए बगैर इस समुदाय की सुरक्षा के लिए उपयुक्त ढांचा लाने और समलैंगिक समुदाय के खिलाफ भेदभाव को रोकने के लिए सकारात्मक कदम उठाए। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकार को निर्देश दिया कि समलैंगिकों के लिए सेफ हाउस और डॉक्टर की व्यवस्था सहित एक हेल्पलाइन नंबर भी जारी करे जिस पर वह अपनी शिकायत कर सकें। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ ने सरकार से यह भी सुनिश्चित करने को कहा कि समलैंगिक समुदाय के साथ किसी भी तरह का सामाजिक भेदभाव ना हो। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने केंद्र सरकार को राशन कार्ड में समलैंगिक जोड़ों को परिवार के रूप में शामिल करने, उनको संयुक्त बैंक खाते के लिए नामांकन करने में सक्षम बनाने और उन्हें पेंशन, ग्रेचुटी आदि से मिलने वाले अधिकार का अध्ययन करने के लिए एक कमेटी बनाने का भी निर्देश दिया। अब बात करते हैं इस मामले में केंद्र सरकार के पक्ष की। समलैंगिक विवाह के मामले पर केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में अपना पक्ष रखते हुए यह तर्क दिया कि इस मुद्दे पर कानून बनाने का हक सिर्फ सरकार का है। वहीं सरकार ने इस मुद्दे को देश की सांस्कृतिक और नैतिक परंपरा के खिलाफ बताते हुए कहा कि समलैंगिक विवाह को कानूनी मान्यता देने से पहले सरकार को 28 कानूनों के 160 प्रावधानों में भी बदलाव के साथ-साथ पर्सनल लॉ से भी छेड़छाड़ करनी होगी। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने सुप्रीम कोर्ट के सामने केंद्र सरकार की ओर से एक एक्सपर्ट पैनल बनाने का सुझाव भी रखा, जिसे मुख्य न्यायाधीश ने स्वीकार कर लिया। समलैंगिक विवाह को लेकर आए इस फैसले के बाद इसके पक्ष और विरोध में कई प्रतिक्रियाएं भी सामने आ रही हैं। पर क्या भारत जैसे सांस्कृतिक देश में इस तरह के मामलों को कानूनी मान्यता मिलनी चाहिए? यह भी एक बड़ा सवाल है। आपको हमारा ये अंक कैसा लगा, इस पर अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें और देश दुनिया की खबरों के लिए आप देखते रहें द फोर्थ वन इंडिया। धन्यवाद।